इतना सुन्दर लिखाए कार्थि के महिने में दसमी तिथी को जो तुलसी की डंडी को घी में भिंगो कर अपनी कामना करकर भगवान के सामने दिये में रखकर जला देता है दिये की तरह उससे आरती उतार देता है कहते हैं उसका जनम दूसरी बार प्रत्वी पर नहीं होता वो भगवान के घोलों के धाम में जिन्दगी भर के लिए विराजमान हो जाता है जिन्दगी भर के दीप के बार कि भिष्णु पुरान के श किस नहीं सुनी है हाथ उठा विष्णु पुराण का पाचवा अंस myth कार्तिध्खंड बर्णन करता है या स्कंध पुरान का कारतिक खंड को उठा लीजिए वो बर्णन करता है चोविस तरह के दिये होते हैं कितने तरह के चोविस तरह के दीप होते हैं उस दीप में सरवधिक स्रिष्ट दीप होता है तुलसी दलकालिया तुलसी की घंडी से जो प्रगट किया बत्तियों का विक्रम है एक लंबी बत्ती होती है एक ग गोल बत्ति और लंबी-बत्ति में उंतर होता है बहुत जमीन आसमन का नतर है जो डिहां दिक फिर एडियो नेशेड ऐसकती होएं लंभी-बत्ति किसकिस देवी देवेता कि लगती है तो इसकंद पराण और विश्णु पुरान दोनों करती है जो लंबी बत्ती होती है वो पित्रों की जगा पर पूरवजों की जगा पर पूरवजों की जगा पर बढ़ के पेड़ के नीचे पीपल के पेड़ के नीचे लंबी बत्ती का प्रमान किसी देवी के स्थान पर जो देवी की पूजन करते हैं, जगदंबा की पूजन करते हो, पारवती की करते हो, लच्मी की करते हो, उल देवी का स्थमन करते हो, लंबी बत्ती का प्रमान, और जो गोल बत्ती होती है, वो गोल बत्ती का प्रमान किसी हनमान मंदिर, राम मंदिर, शिव मंदिर, जितने द वंस बड़ा होना चाहिए लंबा होना चाहिए और देवता के सामने गोल बत्ती इसलिए लगाई जाती है कि हमारा मन ये चित्त ये ब्रत्ती आपके चरणों में टिकी रहे और एक दिन हम भी बेकुंठ का बास करें इसलिए गोल बत्ती लगें एक सहस्त्र बत्ती होती है करे तो इसकंद पुराण में कार्तिक खंड के अंदर इसपश्ट किया गया सहस्त्रावली बत्ति, 108 लंबी बत्तियों का जो प्रमान हैं, वो कहते हैं कि जिस व्यक्ति ने किसी तीरत को ना करा हो, पूरे तीर्थ नहीं गए हो, सारे तीर्थों का इस्तना नहीं करा हो, किसी तीर आइन के मंदर में, शिव मंदर में, देवी के मंदर नहीं, केवल देवता के मंदर में, अगर उसको घी में भिंगो कर प्रजुलित कर दिया जाता है, तो सारे तीर्थों के दर्शन का फल उस जीव को प्राप्त हो जाता है, उसको सहस्तरावली बत्ति, दोस्तों, श्री श संदाय चैनल को लाइक करें, सस्क्राइब करें, शेर करें, धन्यवाद